आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने question की photo खीचो उसे crop करो और तुरंत वीडियो solution पाऊ डाउनलोड नाउ Question says Construct a quadrilateral ABCD given that AB equals to 5 cm BC equals to 4 cm Angle B equals to 70 degree and angle A equals to 90 degree और फिर angle C जो है वो भी दिया है हमें 150 degree हमें 5 चीज़े लिए गई है इसे हमें quadrilateral बनाना है ABCD तो हम सबसे पहले बनाएंगे सबसे पहले हम ड्रॉख करेंगे AB जो base होगा quadrilateral का 5 cm उसे ड्रॉख करेंगे तो यह हमने ड्रॉख किया AB 5 cm यह हमारी line AB 5 cm की अब हमें draw करना है BC 4 cm उससे पहले हमें दिया है angle B जो है 70 degree तो हम angle B को protractor से mark करेंगे 70 degree क्योंकि यह compass से बनाना possible नहीं है तो यह हमारा 70 degree यहां पर हुआ और जो BC point है उसकी length हमें दिया है 4 cm तो हम BC के लिए 4 cm यहां पर measure करेंगे सबसे पहले 4 cm measure हुआ अब यहां पर हम एक arc draw कर देंगे इस 70 cm वाले dot के नूचे फिर हम इसे join कर देंगे B point से तो यह होगा कुछ ऐसा तो यह जो हो गया हमारा हो गया C point point C हो गया जो कि है 4 cm का और यह जो line base A भी है यह हमारी 5 cm की फिर हम एंगल A 90 degree के बने तो हम एंगल A को 90 degree पहले मार्क करेंगे compass से यहां पर हम थोड़ा छोटा radius लेकर 90 degree सबसे पहले मार्क करेंगे यह हमारी होगी first arc फिर यहां पर center लेकर same radius से यह वाली arc होगी हमारी 60 degree angle फिर यह हमारा center intersection वाला point और यह होगी हमारी 120 degree की arc 90 degree angle जो रहेगा वो 120 degree वाली arc और 60 degree वाली arc की बीच कर आएगा तो यह 120 degree वाली arc का center same radius से 90 degree वाली arc 60 degree वाली arc का center दोनों arcs को cut किया जो point of intersection है वो हमारा होगी है 90 degree वाला फिर हमें given है जो angle C है वो है 150 degree तो हमें angle C पर प्रोट्रेक्टन कंपास से angle C बनाएंगे angle C 150 degree मतलब 180 degree और 180 degree और 120 degree की बीच में आगा तो यह हमारी first arc हो गई फिर हमारी 60 degree वाली की second arc 60 degree से arc बनाई तो हमने यह होगी 120 degree वाली arc फिर 120 degree वाली arc से यह होगी हमारी 180 degree वाली arc फिर हम इस direction में angle 120 degree वाली और 180 degree के बीच के लिए हम arc draw करेंगे फिर 180 degree से भी arc draw करेंगे तो यह point of intersection आएगा यह point आएगा हमारा 150 degree और यह point हमारा 90 degree अब हम point A से और point C से उनके respective angles की arc line draw करतेंगे और जो point of intersection होगा वो होगा point D यह होगा कुछ इसे और बड़ी draw करतें सिर्स point C से draw करेंगे तो यह आएगी कुछ ऐसी और यह point of intersection आएगा हमारा यह दोनों lines का यह आएगा point D तो यह हमारा required quadrilateral है A, B, C, D यह हमारा final answer है Classics to 12 से लेके NEED IIT जेही means और advanced के level तक 10 मिलियन से जादा students का भर हो सा आज ही डाउनलोड करें doubtnet आप यह WhatsApp कीचे अपने doubts 84444 सुपर